Hello my dear student welcome to online classes so प्यारे बच्चों, कल हमने यहाँ तक कंप्लीट किया था पहला थर्ड चैप्टर तो आज चैप्टर नंबर फोर करने जा रहा है। So let us start how we travel अब ये टॉपिक पहले हमने पढ़ा फेस्टिवल के बारे में कि अलग जगहों में हिंदुस्तान के अलग टाइप का फेस्टिवल करता है। तो आज हम क्या पढ़ने जा रहा है? आज हम पढ़ने जा रहा है कि हम ट्रैवल कैसे करता है? माना कि सफ़र कैसे करता है? एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाते हैं हम? So let us start Jyoti lives in Bhopal. Jyoti कहाँ रहते हैं? भोपाल में रहते हैं। तो she has to travel to Indore. तो वो कहाँ ट्रेवल कर रहा है? Indore. Nearly 200 kilometre away to attend her cousin marriage. वहाँ से 200 किलोमीटर नज़दीक, जहाँ वो अपने कज़न की मैरिज अटेंड करने जा रहे थे। Tick the means of transport she use. तो आप इसमें से टिक कर सकता है कि इसने किस टाइप ऑफ़ ट्रांसपोर्ट को चूज़ किया और किस टाइप ऑफ़ ट्रांसपोर्ट में वो सफ़र कर रहे थे। तो इसमें बस हो सकता है और ट्रेन ट्रेन हो सकता है। तो आप इस तो को टिक कर सकते हैं। तो let us start. People travel every day. People हर दिन ट्रेवल करते हैं, हर दिन सफ़र करते हैं। सफ़र मीन्स यानी कि एक जगह से दूसरी जगह वो जाते हैं। They go from one place to another place, from work to attend birthday, marriage and other function और टू सी न्यू प्लेस। तो मतलब जो लोग हैं वो हर दिन सफ़र करते रहते हैं, वो एक जगह से दूसरी जगह जाते रहता है। किस लिए? काम के तलाश में या किसी बर्थडे अटेंड करने में या किसी मैरिज शादियों में या दूसरे फंक्शनों में जाती है कि उसे देखने के लिए आगे अलग जगह। You go to school daily. आप भी जाते हो रोज school. How do you do so? तो आप भी क्या करते हो? Different vehicles carry people and goods from one place to another. तो अलग अलग व्हीकल्स, व्हीकल्स मीन गाड़ियाँ, ठीक है, अलग अलग गाड़ियाँ जो हमारे लोगों को लोगों को कैरी करते हैं, मतलब जिसमें लोग रहते हैं और सामान रहते हैं। गुड्स मीन सामान। ऐसे कुछ गाड़ियाँ होता है जिनमें सामान को कैरी करता है और कुछ गाड़ियाँ ऐसा होता है जिसमें लोगों को कैरी किया जाता है एक जगह से दूसरी जगह, from one place to another. We do not use the same means of transport to go to every place.
हम मतलब एक सेम मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं हर जगह जाने के लिए। The vehicles we use depend on the following. हम जो व्हीकल इस्तेमाल करते हैं वो डिपेंड रहते हैं अलग अलग फॉलोइंग, जैसे लोकेशन। अगर लोकेशन नज़दीक है तो हम कुछ बसेस या छोटे मोटे गाड़ियाँ में जाएँगे, ठीक है। अगर लंबा सफ़र हो तो लंबा सफ़र के लिए हमें ट्रेन का इस्तेमाल करना पड़ेगा, हमें बस और एरोप्लेन इस चीज़ का इस्तेमाल करना पड़ेगा। सबसे पहले location, location of the place. सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हम कहाँ जा रहा है। डिस्टेंस कि कितना दूर है वो जगह हमसे। टाइम, कितना टाइम अवेलेबल है हमारे पास वहाँ पहुँचने के लिए। मनी, अब पैसा कितना लग रहा है। तो जितना डिस्टेंस कम होगा पैसा उतना कम लगेगा, जितना डिस्टेंस ज़्यादा होगा उतना पैसा ज़्यादा लगेगा। वी जनरली वॉक और साइकिल टू नियर बाई प्लेस। हम अमूमन चल के जाती है और साइकिल का इस्तेमाल किया जाता है नज़दीकी जगहों में। To reach place that are far away, अगर to reach place that are far away, तो अगर मतलब जो प्लेस दूर है तो वहाँ पे हमें पैदल या साइकिल का पहुँचना बहुत मुश्किल है, तो हम क्या इस्तेमाल करते हैं, गाड़ियों का इस्तेमाल करते हैं। Sometime we use more than one means of transport to reach a place. कुछ वक्त हम एक या एक से ज़्यादा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करते हैं उन जगहों पे पहुँचने के लिए। So this are the interactive video for you about how we travel. So you understand, hope you understand. So let us start means of transport. What do you mean by transport? तो means transport का means क्या हो सकता है? There are three type of transport. हमारे पास तीन किस्म के ट्रांसपोर्ट है, लैंड, एयर एंड वाटर। हमारे पास लैंड का जो लैंड जो ज़मीन पे चलते हैं उस टाइप का ट्रांसपोर्टेशन है, जो हवा में चलते हैं और जो पानी में चलते हैं। पहले हम पढ़ेंगे लैंड, जो कहाँ चलते हैं, लैंड के ऊपर चलते हैं, ज़मीन के ऊपर चलते हैं। Some vehicles move on land, एक व्हीकल्स मूव करती है एक जगह, they are means of land transport. तो प्यारे बच्चों, वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया, इसलिए हम इसको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते हैं। खुदा हाफिज़, हैव अ नाइस डे।